ये Bray Wyatt की फ़ोटो है जो कि जेसन बेकर के साथ है, जो कि मास्क डिज़ाइनर है, जो कि Bray Wyatt का जो बर्न जो कैरेक्टर था रैंडी ऑर्टन ने जलाया था, फिर जो मास्क था वो जो है पहना रहे थे अपने Bray Wyatt को फर्स्ट टाइम। तो ये देख सकते हो एक फ़ोटो बैक स्टेज की जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी। बाकी इसके ऊपर आपके ओपिनियन आप लोग बताना। और काफ़ी ये ब्रूटल दिख रहा था मास्क, मतलब काफ़ी ऐसा डेंजर टाइप सा। बाकी देखते हैं कब उनका रिटर्न होता है। लेकिन रॉक का रिटर्न क्या Summerslam में होने जा रहा है? ग्रेसन वॉलर ने तो बहुत बार चैलेंज वगैरह कर दिया, लेकिन एक्चुअल में अभी बैक स्टेज पर क्या चीज़ें हैं, तो बैक स्टेज पर अभी फ़िलहाल क्रिएटिव टीम को नहीं बताया गया है कि क्या चीज़ें होने वाली है, कि क्या रॉक आएंगे भी या फिर Summerslam में नहीं आएंगे। तो अब पता नहीं क्रिएटिव टीम को WWE ने क्यों नहीं बताया है, लेकिन अब पता नहीं अभी ये सीक्रेट ही है एक तरीके से कि क्या रॉक आएंगे भी या फिर नहीं आएंगे, ये एक सीक्रेट है। आते तो अच्छी बात है और नहीं आते तो वो क्या कर सकते हैं, मतलब अब हमारी आवाज़ तो रॉक की तरफ जा नहीं रही, रॉक को तो सब चीज़ें दिखाई दे रही सोशल मीडिया पर कैसे बातें वगैरह हो रही। लेकिन देखते हैं भाई Summerslam में एक छोटी सी होप है, let's see क्या वो आते हैं या फिर नहीं। Rhea ripley की बात करते हैं तो Rhea ripley को काफ़ी ज़्यादा appreciate किया है डेव एल्जर ने। डेव एल्जर Rhea ripley के बारे में बात करते हुए कहते हैं कि Rhea ripley एक बेस्ट wrestler है एंड काफ़ी फेमस है अभी के टाइम के ऊपर, और ये बिलीव करना मुश्किल है, लेकिन सिर्फ 26 एज है अभी फ़िलहाल Rhea ripley की, 26, और अभी ऑलमोस्ट 15 साल उनके करियर में WWE में बचे हुए हैं और बस अभी कुछ टाइम में उन्होंने इतनी ज़्यादा WWE में चीज़ें अचीव करी है एंड फेमस बन चुकी है। वैसे मानना पड़ेगा बातों को, क्योंकि डेफिनेटली Rhea ripley काफ़ी फेमस भी हो चुकी है एंड काफ़ी तगड़ा उनका कैरेक्टर भी एंड काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने लगभग अचीव कर ही लिए हैं और बहुत बहुत लंबा करियर है अब उनका। देखते क्या बड़ी बड़ी अचीवमेंट्स वो इन फ्यूचर करते हुए हमें दिखाई देती हैं। Seth Rollins की हम लोग बात करते हैं तो Seth Rollins ने appreciate किया है LA Knight को। LA Knight के बारे में Seth Rollins कहते हैं अभी रिसेंट के फॉक्स वाले इंटरव्यू के साथ, वो कहते हैं LA Knight काफ़ी कमाल का सुपरस्टार है, काफ़ी अच्छा wrestler भी है वो, और LA Knight को जो है अभी फ़िलहाल कंपेयर किया जाता है The Rock के साथ, और LA Knight को जो है स्टोन कोल्ड के साथ भी जो है कंपेयर किया जाता है, जो कि एक दो बड़े wrestler से काफ़ी बड़ा नाम है Stone Cold and the Rock, जिनके साथ जो है LA Knight को कंपेयर किया जाता है। तो LA Knight की वो तारीफ़ भी करते हैं। तो ये फ़िलहाल कुछ Seth Rollins का कहना है कि काफ़ी अच्छे wrestler भी है अपने LA Knight, और उनके काफ़ी बड़े बड़े रेसलर्स लेजेंड्स के साथ भी जो है यहाँ पर से कंपैरिजन करते हैं WWE यूनिवर्स। तो ये फ़िलहाल कुछ सेथ फ्रिकिन रॉलिंस अपने रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर कहते हैं। और अब देखते हैं LA Knight का क्या फ्यूचर होता है, क्या उनका पुश होता है WWE उनके अंदर, WWE उनको किस तरीके से आगे बिल्ड करती है। खैर बात करते हैं Roman Reigns and Jey Uso के Tribal Combat के बारे में जो कि मैच होने जा रहा है Summerslam में, इसका एंड एक क्लीन एंड होने वाला है। बताया जा रहा है अपडेट का कि WWE शायद इस मैच की एक क्लीन एंडिंग प्लान कर सकती है, ऐसा फिलहाल कुछ बताया जा रहा है। मतलब एक क्लीन एंडिंग हमें इस वाले मैच में दिखाई दे सकती है। या तो Roman reigns पिन करेंगे जे उसो को या फिर जे उसो हराएंगे Roman reigns को, कुछ ऐसी एंडिंग क्लीन हो सकती है। और Roman reigns के बारे में मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, Roman reigns ने जो है 2020 के बाद रिटर्न करने के बाद as a tribal chief Roman Reigns ने 15 unique T shirt W W के अंदर अपनी फ़िलहाल जो है बनाई है। मतलब उनकी 15 नई टी शर्ट WWE में आई और ये जो है काफ़ी Roman reigns ने काफ़ी प्रॉफिट किया WWE को कि टिकट्स, अ, जो है मर्चेंडाइज सेलिंग में। तो ये फ़िलहाल कुछ Roman reigns के बारे में कमाल के स्टार्ट भी है। लेकिन ये फ़िलहाल कुछ आज की इस वाले वीडियो में अपडेट्स थी। बाकी देखते हैं Tribal Combat के अंदर क्या चीज़ें होती हैं और देखते कल रॉ में भी क्या कुछ चीज़ें होती है। फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।